Good morning students. Now we have the next topic, that is measurement of length. तो बच्चों हम डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में बात कर चुके हैं बेटा, और अब हमारे पास है टॉपिक MEASUREMENT OF LENGTH, कि लेंथ को मेजरमेंट हम किस तरह से करते हैं। तो I think ऐसे बहुत सारे मेथड्स आपने देखे हैं, जैसे हमें किसी टेबल की लेंथ मेजर करनी है, हमें टेबल की लेंथ मेजर करनी है, हमें हमारी जो नोटबुक है उसकी लेंथ मेजर करनी है। इस तरह से छोटे-छोटे आपने जो मेजरमेंट किए हैं वो आपने मीटर स्केल के बेसिस पे किए हैं। तो बेटा यहाँ पर उस तरह के मेथड को हमने डायरेक्ट मेथड का नाम दिया है, मतलब वो मेथड जिनमें डायरेक्टली हम लेंथ को मेजर कर सके, डिस्टेंस मेजर कर सके। लेकिन कुछ मेथड ऐसे हैं जिसमें डायरेक्ट हम मीटर स्केल की हेल्प से डिस्टेंस नोट नहीं कर सकते, तो फिर हमें वहाँ पर क्या करना होता है, तो वहाँ हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस को यूज़ करते हैं और उसके बिहाफ पे हम INDIRECT METHOD जिसको नाम दिया गया है उसकी वजह से या उसकी हेल्प से हम डिस्टेंसेस या लेंथ की वैल्यू को नोट डाउन करते हैं। जैसे for measurement of length we have direct and indirect methods. Direct method, the method in which we can approach both the ends. तो बच्चों डायरेक्ट मेथड हमने उसको नाम दिया है जहां हम उस लेंथ या उस डिस्टेंस के दोनों एंड्स तक पहुंचने में अप्रोच कर सके। जैसे मैं कहता हूं कि हमें इस पेन की लेंथ नोट करनी है, तो ये और ये दोनों हमारे लिए अप्रोचेबल हैं और डायरेक्ट मीटर स्केल की हेल्प से हम इसकी लेंथ को नोट कर लेंगे। मैं कहता हूं कि हम जिस रूम में खड़े हैं हमें उस रूम की लेंथ नोट करनी है बेटा, तो ये रूम का फर्स्ट एंड है सपोज और ये रूम का सेकेंड एंड, और इजीली हम इस हिस्से से इस हिस्से तक मूवमेंट कर सकते हैं, पहुंच सकते हैं। तो इसका मतलब the method in which we can approach both the ends like our room, तो उसको हमने नाम दिया किसका, डायरेक्ट मेथड का नाम दिया है। आप किसी ग्राउंड में हैं और आपसे कहा जाए कि इस ग्राउंड में का जो डायमीटर है वो आपको नोट करना है, तो आप उसके एक पॉइंट से एग्जैक्टली मिड में होते हुए दूसरे पॉइंट में पहुंच गए और आपने इसकी वैल्यू को नोट डाउन कर लिया। तो ये सारे मेथड हमारे डायरेक्ट मेथड कहलाते हैं जिसमें हम मीटर स्केल को यूज़ करते हैं बेटा। वर्नियर कैलिपर, ये हम स्टडी भी करेंगे आगे। Vernier caliper, screw gauge, spherometer, all these are the instruments. अब इनके जरिए हम कितना मेजर कर सकते हैं, तो इसकी वैल्यू बताई गई अप टू टेन की power minus four metre and using screw gauge and spherometer ten raise to the power minus five metre. मतलब कहने का मेरा ये है कि यदि मैं आपसे कहता हूं कि हमें हमारे इस पेन की थिकनेस मेजर करनी है, मोटाई मापनी है, तो हम यहाँ पर इस इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करते हैं बच्चों।
मैं आपसे कहता हूं कि हमें जो ये पेज है इसकी थिकनेस मापनी है, तो हम यहाँ यूज़ करते हैं स्क्रू गेज। हमें अपने जो नेल की थिकनेस मेजर करनी है, हमें हमारे बालों की थिकनेस मेजर करनी है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं किसको, स्क्रू गेज। और इस स्फेरोमीटर के ज़रिए हम रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है उसकी वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं फिलहाल। So all these are the direct method, but for a large length और distance we use INDIRECT METHOD. बच्चों अब जहां हम पहुंच ना पाएँ, जैसे मैं कहता हूं कि हमें एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की हाइट मेजर करनी है। अब आप कहोगे वहां सर लिफ्ट से जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन चढ़ के नहीं जाना हमें, लिफ्ट से नहीं जाना हमें, हम नीचे खड़े खड़े चाह रहे हैं कि हम उस मल्टी स्टोरी बिल्डिंग की हाइट को मेजर कर सकें। कोई हमें माउंटेन गिवन है, कोई पर्वत गिवन है, उसकी हाइट हमें नोट करनी है, तो जा सकते हैं, लेकिन हम वहाँ जाए बगैर चाहते हैं कि हमें उसकी हाइट पता लग जाए। तो ऐसे मेथड्स को हमने INDIRECT METHOD का नाम दिया है। तो यहाँ लिखा है मैंने INDIRECT METHOD में be we are able to reach up to one end. May be मैंने वर्ड यूज़ किया है कि हम जिसके एक एंड पे पहुंच सकते हैं बट not अनदर, लेकिन दूसरे पे ना पहुंच पाए। ये माउंटेन हो गई और माउंटेन के इस हिस्से पे हम पहुंच गए हैं, लेकिन ये इस टॉप पे नहीं पहुंच पा रहे हैं। और we can not reach up to both ends, और जिसके दोनों एंड पे हम ना पहुंच पाए, जैसे मून हो गया, ये मून कंप्लीट और ये इसका डायमीटर हो गया। अब हम यहाँ तो पहुंच नहीं पाएंगे, लेकिन हमें करना क्या है बेटा, हमें इस मून का डायमीटर नोट करना है। So this is the INDIRECT METHOD. हमें सी जो दे रखा है उसकी डेप्थ मेजर करनी है, INDIRECT METHOD. डिस्टेंस जो है सन का वो फाइंड आउट करना है, अर्थ से कितना होगा, height of hill. So all these are the बच्चों INDIRECT METHOD. अब यहां पर हम ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। देखें जरा, सपोज मैं आपसे कहता हूं बच्चों ये हमारे पास अर्थ है और यहां हम खड़े हैं, और ये लास्ट डिस्टेंस पे हमारे पास क्या हो गया बच्चों, मून हो गया, और जिसमें डी बेटा क्या है इसका डायमीटर मून का। और यहाँ पर जो एंगल बना रही है ये पोजीशन, ये पोजीशन, इसको हमने से नाम दिया किसका, थीटा का। और आर हमने क्या मान लिया, अर्थ से मून का डिस्टेंस, जिसको हमने आर का नाम दिया है, जिसको मे बी हम टाइम पीरियड के बिहाफ पे भी फाइंड आउट कर सकते हैं, रोटेशन के बिहाफ पे भी फाइंड आउट कर सकते हैं, जो हम स्टडी भी करेंगे आगे। तो यहाँ से हमने कॉन्सेप्ट लगाया angle is equal to arc upon radius, angle which is theta, arc this one. अब आप बोलेंगे आर्क तो सर ये होती है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है बेटा, लेकिन यहाँ पर बच्चों जो डिस्टेंस है वो क्या है, काफ़ी ज़्यादा है, और जब डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है तो ये जो आर्क है ये एक स्ट्रेट लाइन ही होती है। फिर से whenever the distance is very very large then we can say क्या, जैसे मैं आपसे कहूँ कि आप बैठे हैं लंदन में बैठे हैं सपोज, और लंदन बैठे मैं आपसे कहता हूँ कि ये बताओ रेवाड़ी किस तरफ है, तो आपने एक पर्टिकुलर डायरेक्शन बता दी। अब मैं कहता हूँ रेवाड़ी से हमें जाना है, सपोज करो, अ, बस स्टैंड जाना है, तो आप क्या बताओगे? जिस तरफ रेवाड़ी है वहीं पर बस स्टैंड है और वहीं पर ही सपोज शॉपिंग मॉल है। तो उस बस स्टैंड और उस शॉपिंग मॉल के बीच का डिस्टेंस ऑलमोस्ट क्या बोलेंगे हम? स्ट्रेट लाइन, जो ज़रूर टेढ़ा मेढ़ा ज़रूर है, लेकिन फिलहाल हम क्या बोलेंगे? हम बोलेंगे वहाँ लॉन्ग डिस्टेंस की बात करते तो बोलेंगे थोड़ा सा डिस्टेंस है, नेग्लिजिबल डिस्टेंस है। तो इसका मतलब क्या हो, जब लार्ज डिस्टेंस की बात आती है तो जो हम कर्व पार्ट पोर्शन है उसको एक स्ट्रेट लाइन का ही नाम दे देते हैं। So angle is equal to arc upon radius. तो यहाँ से बेटा थीटा की वैल्यू आएगी D by R. D is the arc and R is the radius, so D equal to R theta. तो आर और थीटा की वैल्यू को पता यदि हमें है तो हम डी निकाल सकते हैं। आर हम रोटेशन के कॉन्सेप्ट से फाइंड आउट करते हैं बेटा, और थीटा जो है उसको हम टेलीस्कोप की हेल्प से फाइंड आउट कर सकते हैं, जो हमारे टेलीस्कोप हम पढ़ते हैं ऑप्टिक्स में। अब इसी में INDIRECT METHOD हमारा आता है PARALLAX METHOD, that is PARALLAX METHOD. तो उससे पहले हमें यह समझना होगा कि what is the meaning of parallax. Suppose करें बच्चों, हमने इस नोटबुक पे क्या किया, एक डॉट बना दिया इस तरह से, और मैं आपसे, सभी आप ट्राई करें, और मैं आपसे कहता हूँ बेटा इस पेन का जो टिप है इसको एग्जैक्टली डॉट पे रखें इस तरह से, और अब आप बारी-बारी से इस डॉट को ऑब्जर्व करो। एक बार लेफ्ट आई को, लेफ्ट आई को बंद रखें, राइट से ऑब्जर्व करें, और एक बार राइट को बंद रखें, लेफ्ट से ऑब्जर्व करें। तो आप क्या पाओगे? आप पाओगे कि इसकी पोजीशन जो है वो बैकग्राउंड के रेस्पेक्ट में चेंज हो रही है। So in a simple way we can say hold a pen in front of our eyes. अपनी आंख के सामने पेन को रखें और इस पेन को ऑब्जर्व करें। एक बार लेफ्ट आई ओपन है, राइट क्लोज है, और एक बार राइट जो है वो ओपन है, लेफ्ट क्लोज है। तो हम ऑब्जर्व करेंगे बच्चों क्या कि जो पेन है इस पेन की पोजीशन जो है बैकग्राउंड के रेस्पेक्ट में चेंज हो रही है, शिफ्ट हो रही है। इस शिफ्टिंग को ही हमने क्या नाम दिया बच्चों? पैरेलैक्स का नाम दिया है। तो मैंने लिखा parallax is the name given to change in the position of an object with respect to background. तो किसी भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन में बैकग्राउंड के रेस्पेक्ट में चेंज आना is known as parallax. And when the object is seen from two different positions, अब जो हम दो, दोनों आंखों से ऑब्जर्व कर रहे हैं बेटा, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है इसको बेस का नाम दिया हमने, बेस, और उसको वजह से हमें बेसिस वर्ड मिला है, तो इसको हमने एक बेस का नाम दिया है, बेसिस का नाम दिया है। तो जो ऑब्जर्वेशंस पॉइंट होते हैं, जो हमारी लेफ्ट आई और राइट I है, उनके बीच के डिस्टेंस को हमने क्या नाम दिया बच्चों? बी का नाम दिया। ये पेन हो गया और ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस एक्स हो गए, और इस पेन की पोजीशन जो है वो बैकग्राउंड के रेस्पेक्ट में चेंज हो रही है, लेकिन पेन तो अपनी जगह पर है, लेकिन हमें ऐसा महसूस होता है कि इसकी पोजीशन जो है वो चेंज हो रही है।
So parallax is the name given to change in the position of an object with respect to background. And when the object is seen from two different positions, then the distance between the two observation points is called basis. उसको हमने बेसिस का नाम दिया। तो ये तो पेन और आइज की बात आ गई, लेकिन जब हम लास्ट डिस्टेंस की बात करते हैं तब, तो बेटा उस केस में जब हम बात करते हैं लास्ट डिस्टेंस की, एक्स की वैल्यू जो है वो इस बी के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा होती है। अब आप सोचें जब हम इसको बिल्कुल और आगे ले जाएंगे तो डिस्टेंस ही है ये डिस्टेंस, तो उस केस के अंदर क्या होगा, फिलहाल मैंने लिखा है एक्स और बी का जो रेशियो आएगा वो थीटा आएगा। क्यों? Angle equal to arc upon radius, so theta equal to B by X. तो बेटा यहां से इस बी बाई एक्स का रेशियो क्या होगा आप बताएं, यदि ये पॉइंट और आगे चला जाए तो यहां से हम बोल सकते हैं कि x जो है वो b से बहुत ज़्यादा हो जाएगा यदि हम इस पॉइंट को शिफ्ट करते चले जाएं। ये तो डिस्टेंस फिक्स है, तो इनका जो रेशियो बेटा वो वन से भी काफ़ी लेस हो जाएगा और उस एंगल को हमारे लिए मेजर करना थोड़ा सा टिपिकल हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। तो बच्चों जो PARALLAX METHOD है इसके जरिए हम क्या नोट करते हैं और किस लिमिट तक नोट करते हैं वो अभी जरा हमें पता लगेगा, ध्यान से देखें। So theta equal to B by X, then X equal to B by theta. तो यदि हमें इस बी की वैल्यू पता है बेटा और इस थीटा की वैल्यू पता है तो इनकी हेल्प से हम इस डिस्टेंस की वैल्यू को नोट डाउन कर सकते हैं। तो यहां से मैंने लिखा है when we hold a pen in front of our eyes against the background of a wall and observe the pen first by our left eye by closing right eye. एक बार हमने लेफ्ट से ऑब्जर्व किया, राइट क्लोज रखी, and then by right eye by closing left eye. Second case में लेफ्ट क्लोज करके राइट से ऑब्जर्व किया तो हमें क्या मिलेगा बेटा, we find that the position of pen changes with respect to background of the wall, और इसी को हमने पैरेलैक्स का नाम दिया है। And the distance between the left and right eye is known as basis, उसको हमने बेसिस का नाम दिया। तो बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात अब जो हम स्टार्ट कर रहे हैं that is why we use PARALLAX METHOD. क्यों यूज करते हैं? तो आंसर है डिस्टेंस को नोट डाउन करने के लिए। किस लिमिट तक हम नोट डाउन कर सकते हैं? तो मैंने लिखा है PARALLAX METHOD is used for measuring distance of stars. Earth के सरफेस से किसी भी नियर बाई स्टार या किसी भी नियर बाई प्लेनेट के डिस्टेंस को नोट डाउन करने के लिए हम इस मेथड का यूज करते हैं। फिर से PARALLAX METHOD जो बेटा क्यों यूज करते हैं? डिस्टेंस को नोट करने के लिए। और किस लिमिट तक? तो ये आंसर है ये हंड्रेड लाइट ईयर डिस्टेंस तक को नोट कर सकता है। ऐसा क्यों? तो अभी जरा इसके बारे में हम बात करेंगे। तो ये डिस्टेंस के लिए है, किस डिस्टेंस के लिए या किसके लिए? तो अर्थ के सरफेस से किसी भी नियर बाई स्टार या प्लेनेट का डिस्टेंस जो नोट करना है उसके लिए फिलहाल।
तो बच्चों अब हमने यहाँ से अर्थ जो है वो सन के अराउंड रिवॉल्व कर रही है बेटा, और अर्थ के सरफेस से जब हमने एक प्लेनेट को ऑब्जर्व किया जो कुछ इस डिस्टेंस के ऊपर है, एक्स मान सकते हो आप इसको। और अब ये हमारे पास यहाँ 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 बहुत सारे स्टार्स हैं, फार अवे स्टार्स। उन फार अवे स्टार्स से लाइट कुछ इस तरह से आ रही है, ऐसे, इस तरह से, क्योंकि यहाँ पर डिस्टेंस जो बेटा मैं फिर बोल रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा है। ये डिस्टेंस ज़्यादा होने से तो जो सेट ऑफ रेज जो आ रहा है ये हमारा क्या होगा, पैरेलल होगा। मतलब आप सपोज ट्रेन में बैठे हैं और ट्रेन में बैठ के जा रहे हैं और विंडो से आप सन को ऑब्जर्व कर रहे हैं बेटा, तो आपको सामने सन नजर आ रहा है सपोज करें। अब ट्रेन सपोज पंद्रह मिनट के बाद आगे पहुंच गई, टेन किलोमीटर्स अचीव करके, फिर से आपने सन को देखा, अभी भी सन आपको वहीं नजर आ रहा है। डिस्टेंस तो ट्रेवल किया है ट्रेन ने टेन किलोमीटर, लेकिन सन हमें वहीं नज़र क्यों आ रहा है? तो आंसर है कि यहाँ पर जो डिस्टेंस है टेन किलोमीटर वो उस ट्रेन और सन के बीच के डिस्टेंस के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए हमें सन की पोजीशन में कोई चेंज नहीं आ रहा। तो सेम उसी तरह से हम कह सकते हैं क्या कि यहाँ पर जो फार अवे स्टार्स हैं इनसे सेट ऑफ रेज जो आ रहा है वो कुछ इस तरह से है, जो इसके लिए भी पैरेलल है और इसके लिए पैरेलल। और हमने एज्यूम किया क्या कि यहाँ जो एंगल सबटेंड हो रहा है this one is theta one, और ये हमारा नियर बाई प्लेनेट या स्टार है जिसको हमें मेजर करना है, और इसको हमने पॉइंट ए से ऑब्जर्व किया। A is the position of earth, और सिक्स मंथ्स के बाद ए दैट इज अर्थ कहाँ पहुंच जाएगी बच्चों, यहाँ आ जाएगी। तो बेटा हमें पता है कि सन के अराउंड अर्थ जो रिवॉल्व कर रही है और एक साल में अपना रिवॉल्यूशन जो वो कंप्लीट करती है और अपनी एक्सिस पे भी घूम रही है। तो अभी अर्थ यहाँ है सपोज करें, और सिक्स मंथ के बाद वो यहाँ पहुंच जाएगी आफ्टर सिक्स मंथ। ये सेकंड पोजीशन हो गई, क्योंकि हमें बेसिस चाहिए और उसके लिए हमें दो ऑब्जर्वेशंस पॉइंट चाहिए। तो सन हमने यहाँ एक रेफरेंस मान लिया और इसको हमने क्या नाम दिया, बेसिस का नाम दिया। और जो अर्थ होगी लास्ट डिस्टेंस है तो वो हम एक स्ट्रेट लाइन की तरह ही ट्रीट करेंगे उसको। अब बात आती है इन एंगल्स की। तो बच्चों इस एंगल को मैंने थीटा वन माना और इस एंगल को फार अवे जो सेट ऑफ रेज है स्टार से, जो यहाँ एंगल सबटेंड हो रहा है दैट इज थीटा टू, जिसको हम टेलीस्कोप की हेल्प से मेजर कर सकते हैं बेटा। तो यदि ये थीटा वन है तो अब ये एंगल भी क्या होगा, थीटा वन होगा। सिमिलरली ये थीटा टू है तो ये भी क्या होगा, थीटा टू होगा। और अब यहाँ से हमने कॉन्सेप्ट लगाया क्या, angle is equal to arc upon radius. The value of arc is A B, radius is A P. ये अर्थ है और ये प्लेनेट है, यही हमें चाहिए ए पी फिलहाल। और एंगल कितना है बेटा, theta one plus theta two. अब जरा ध्यान से देखें, जो ए से बी का डिस्टेंस है इसको हम A S plus S B भी लिख सकते हैं। जो ए बी डिस्टेंस है बेटा इसको हम A S plus S B भी लिख सकते हैं, और ए एस एस बी दोनों बराबर हैं।
तो क्या बन जाएगा, A S plus A S two A S, ये बन जाएगा ए बी। तो इस ए बी की जगह टू ए एस लिख सकते हैं, two A S, A earth S sun. और हमें पता है कि अर्थ से सन का डिस्टेंस क्या होता है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, तो इसको हम टू ए यू भी लिख सकते हैं। तो ये क्या बन जाएगा, two A U astronomical unit. और ए यू किसके बराबर है, वन पॉइंट फाइव टेन की पावर इलेवन। तो यहाँ से बेटा ए पी की वैल्यू क्या आ जाएगी, two into one point five ten की power eleven upon theta one plus theta two, या ये कहें फाइनली ए पी आ जाएगा थ्री टेन की power eleven upon theta one plus theta two, और इस, है ना, ये वैल्यू आ जाएगी यहाँ से। और इसकी वैल्यू को पता करके हम इस ए पी की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी में ही मैं आपसे कहता हूँ कि हमें कोई मल्टी स्टोरी बिल्डिंग दे रखी है या कोई भी एक माउंटेन दे रखा है बेटा, और हमें इसकी हाइट को मेजर करना है। तो ये माउंटेन का बॉटम हो गया या मल्टी स्टोरी बिल्डिंग का बॉटम हो गया, और हम चलते गए चलते गए चलते गए और यहाँ पर आके रुके सपोज कितने डिस्टेंस पे, डी डिस्टेंस पे। और यहाँ से एक हमारा इंस्ट्रूमेंट होता है और जिसको हमने सेक्सटेंट का नाम दिया है। सेक्सटेंट नामक एक इंस्ट्रूमेंट है बेटा, जो आपने देखा भी होगा कि जब हमारे फ्लाईओवर बनते हैं तो इंजीनियर्स अपने साथ रखते हैं और जिसके जरिए वो इस एंगल को नोट डाउन करते हैं। तो हमें उस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू इस एंगल की वैल्यू जो पता लग जाएगी। ये डिस्टेंस हमें पता लगी गया इसके बॉटम से जो हम आगे चले हैं वहाँ तक का डिस्टेंस। और अब सिंपल ट्रिग्नोमेट्री यूज़ करेंगे हम, tan theta equal to H by D, then H equal to D tan, tan theta. तो उस इंस्ट्रूमेंट के जरिए थीटा पता लग जाएगा हमें, और डी डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक का ये भी हम इजीली नोट कर लेंगे। तो इनकी हेल्प से हम उस माउंटेन की हाइट को फाइंड आउट कर सकते हैं। हमें अब ऊपर चढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। इसी में ही दूसरा मेथड हमारा है, again this is height H. हमने इस ऑब्जर्वेशन पॉइंट से जो एंगल बनाया एंड जो नोट डाउन किया दैट इज थीटा वन, कुछ आगे चले और यहाँ से जो एंगल नोट किया वो हमने क्या माना, दैट इज थीटा टू, जिसमें ये डिस्टेंस डी मान लिया बच्चों हमने, ये हमने एक्स मान लिया। तो बेटा इस ट्राइंगल से हमने एक बार टेन थीटा वन निकाला जो आ जाएगा ये हमारा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और एक बार हमने इस ट्राइंगल से टेन थीटा टू निकाला जो आ जाएगा एच बाई एक्स, और दोनों को उल्टा कर दिया। क्यों कर दिया अभी ज़रा पता लगेगा आपको। और यहाँ से टेन थीटा वन जो होता है हमारा that is equal to one by cot theta one, तो यहाँ से हमने वन बाय कोट लिखा और अब इसको भी इंटरचेंज कर दिया, उल्टा कर दिया, क्योंकि इसके हटा क्या लिखेंगे आप, वन बाय कोट थीटा, और जब इसको उल्टा करेंगे तो ये भी उल्टा हो जाएगा, और cot theta two H by X जो था वो अब एक्स बाई एच बन जाएगा। और अब जरा इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें बच्चों हम, तो वन माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा लेफ्ट में, Cot theta one minus cot theta two equal to D plus x by h minus x by h. और अब यहाँ से एलसीएम लेके सोल्व करेंगे हम तो एक्स से एक्स कट जाएगा, cot theta one minus cot theta two equal to D by h. तो बच्चों एच कितना आ गया, D upon cot theta one minus cot theta two. तो इसके जरिए भी ये भी हमारा एक INDIRECT METHOD कहलाता है हाइट या डिस्टेंस को या लेंथ को नोट डाउन करने के लिए।